नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चनल पूल के लोल में आफ़त विकास स्वागत है आज का हमारा टॉपिक है क्या है बिक्स संगड? आज के इस वीडियो हम जानेंगे कि बिक्स क्या है और साथ में समझेंगे कि बिक्स के अंदर रगत कौन कौन से सरस्य देश हैं तो चलिए टॉपिक की शुरुआत करते हैं सबसे बहले बात करते हैं क्या है बिक्स शंगड़ा जैसा कि आपको नाम दिख रहा है B-R-I-C-S बिक्स जैसा कि नाम से इनके सरस्य देशों के भी नाम किलिएर हो रहा है B से ब्राजिल B से ब्राजिल R से रूश I से इंडिया भारत C से चीन और S से साउथ आफरिका ब्राजिल, रूश, इंडिया, चीन, साउथ आफरिका ये पाँच देश इसके सिरस्य देश हैं तो चलिए अब इनको डिटेल में जानते हैं तो ब्राजिल, रूस, भारत, चीन और दच्छिन अफरीका के संगठन को सायुक्त रूप से ब्रिक्स कहते हैं इस संगठन के स्थापना जो है 2006 में हुई थी पहले इसका नाम ब्रिक था पहले इसका नाम बी आर आई सी था ब्रिक क्यों था क्योंकि इसमें सिर्फ चार सदस्य देश सामिल थे ब्राजिल, रूस, इंडिया और चीन और जो एस से लगा वो साउथ अफरीका के आने से लगा यानि दच्छिन अफरीका की तो इसको समझते हैं कि इसकी सुरुआ जो आर्मक्रेशी में हुई और उसका पहला नाम ब्रीक था बाद में जाके ब्रिक सक्वा क्योंकि स्में चार सरस्य थे तक ही तच्छिन अफरीका को सामिल किया गया लेकिन बाद में हर साल बिक देशो का सालजना संभिलन उता है जिसमें इनके सिर्फ शनीता सामिल होते हैं हर से 14 नवंबर 2019 को 2019 को हुआ था और कहां पर हुआ था वह ब्राजिल में हुआ था ब्राजिल की राजदानी में हुआ था यह काफी मायत संगत और प्रस्परिक रूप से लावकारी विकास के लिए एक संभू के साथ साथ अलग अलग देशों के भी सयोग को व्यापा की सतर पर आगे बढ़ाना है यानि जो विक्स का उदेश्य है वो विकास के लिए संभू के साथ सथ अलग देशों के बीच भी अलग अलग आसको ध्यान में रखा जाता है ताकि सम्मंदित देश की आर्थिक तागतों के अधार पर सम्मंद बनाया जाए और जहां तक संभब हो सके पतियोगीता से बचाया जाए इस संगड़न के तुवारा आर्थिक सिति को ध्यान में रखा चाएता है कुछी जो आर्थीक शिति के अधार पर किसी संबंदी देशों के साथ संबंध बनाया जाए। उस से की उस देश के साथ पतियों जीता से बचाया जाए। और विक्स के भिविन वित्य उदेश्य के साथ एक नाय और आसा जनक राजनीतिक राजनाय के काई के रूप में उभरा है वैस्विक वित्य संस्थान में सुधार के मोल उदेश्य से परह है इसका कहाने का उलब एंडीबी है एंडीबी यानि नियू डवलेप्लेप्मेंट जिसकी हम चर्चा अगले नेक्ट वीडियो में करेंगे तो ये तो बात हो गई उदेश्य की अब हम बात करते हैं स्योग के छेतर की कि सयोग किस किस छेतर में करता है ब्रिक्ष शंगड़न तो सबसे पहला आता है कि आर्थिक सयोग तो ब्रिक्ष देशों में कई छेतरों म अर्थिक सवयोग की विदियों के साथ वैपार में निवेश देजी से बढ़ रहा है पहला इसका जो पहला जो सवयोग का छेत्र है वो यह है दूसरा है पीपल टू-पीपल एक्षचेंज इस पॉइंट को समझते हैं यानि बिक सदेशने पीपल टू-पीपल एक्षचेंज जो मजबूत करने और संस्कृति खेल शिक्षा फिलम आदिश च्छेत दधा युबाओं के निकट सवयोग को बढ़ावा देने के वसकता को पैचाना है यानि इसका साम सीधा सीधा मतलब यह है कि पीपल टू-पीपल एक्षचेंज क्या मतलब यह है कि इस देश का व्यक् तीसरा पॉइंट है राजनितिक और सुरक्षा सयोग यानि बिग सदस्योग के राजनितिक और सुरक्षा सयोग का अधेश से विश्व को सांति सुरक्षा और विकास और अधिक नियाय संगध और निस्पक्ष बिनाने में सयोग करना है यह इसकी तीसरे सयोग का छेतर है अब हम बात करेंगे चुनोतियों की, यानि चुनोतियां क्या है बिक्ष संगठन के लिए, क्योंकि चुनोतियां काफी ज़्यादा महत्रों रखती है इसमें, तो जो सबसे पहले जो चुनोति है वो तीन बड़े देश, रूस, चीन, भारत, आर, सी, आई, ये तीन बड़े देश अपने-अपने हित के बिक्ष के लिए चुनोती हैं, दुनिया भर के बड़े उभरते बजारों में पतंदी बनाने के लिए, बिक्ष को बहु महादीपी होना चाहिए, अन्य छित्रों और महादीपों से भीस के सदसे बनाने पर विचा करना चाहिए, इसमें ये पॉइंट सही की कि इसमें सिर्फ तीन ही बड़े जो देश हैं वो हैं, वो अपने हित के लिए बिक्ष के लिए खुद एक चुनोती हैं, जो की R, C, I है, ये खुद अपने हित के लिए बिक्ष संगर्धन के लिए चुनोती हैं, अधर यानि को वास्विक रूप से बिक्ष को वास्विक रूप से परस्किक्ता बढ़ाने के लिए अपने एजेंडे का विस्तार करने के अभश्कता होगी अभी तक जलवाईू-परीवर्थन और वित-विकास-धारवुस-रचना में निर्मान कोई अजेंडा की मैं परमुक्ता मिली ह हुई है कि इसकी अगली चुनोती है कि बिक्स को बैस्विक रूप से यानि पर्शिक्ता बढ़ाने के लिए अपने एजेंडे को विस्तार करने के सकता है जो कि अभी तक सिर्फ जलवायू परिवरता और वित विकास अधारवु सुरश्चना के निर्मान में ही एजेंडा प को अगोला बात सामिल है नॉकोंकि पांचो सरस्थ सेकता स्वेम राश्टियनदेइपर हाभी हो सकते हैं अब अगले पॉइंट को है बिक्ष का महत्व को तो आइए समझते हैं कि विक्ष का महत्व क्या है बिक्ष का महत्व तो गर्टलब है कि एक सम्मूं के रुपे बिक्ष दुनिया की 42 परतिसत अवादी वाली पांच पर्मक उभरती अर्थववस्ता को एक साथ लाता है बिक्ष संगड हैं जो सबसे बड़ा महत्वी है कि ये पांच उभरती हुए अर्थववस्ता को एक साथ आता है और दुनिया की 42 परतिसत अवादी वाली जो पांच देश हैं इन में दुनिया की 42 परतिसत अवादी निवास करती है वर्थ 2018 के आखडों के अनुसार इन पांच उदेसों का दुनिया के सकल गेरेलो उत्पाज GDP में लगवग 23 परतिसत में 17 परतिसत है यनि GDP में इन 5 देशों का 23 परतिसत हिस्सा है और वहीं विस व्यपार में 17 परतिसत सोचिए तो ये महत्रों ज्यादा हो जाता है है विक्स संगढडन का वे अगला पॉइंट है इसका कि ब्रिक्स व्यक्स व्यपार और विकास ताацион में बिक्सदेशों का बड़ा योगदान है जो व्यस्विक व्यववस्टा का महतपून इस्तहम बनता है व्यष्विक व्यक्स व्यक्स व्य difils इसमें बिक्स देशों का बड़ा योगदान है अगला पाइंट कि अगर हम चर्चा करें तो 20 वर्त वरस्ता में बिक्स के भड़ते योगदान ने नई पहन के लिए कई अपसरों का निर्मान किया है और जो टिकाव और समावेशी विकास में मरदगर सावित हो सकते हैं तो यह था आज का हमारा बिक्स चंगठन के ऊपर वीडियों मैं मैंने समझाने की पूरी कोशिस करी ऑफ गोगए जो कि मैं हरी डाउट के लिए की कोशिस तक वीडियों और फिर भी अगर कोई डाउट रहता है तो आप हमें कमेंट करिए कमेंट करके जरूर पूछेगा साथ में अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर को ना भूले धन्यवाद